जय माता दी, जय माँ कामाख्या। देव राधा ट्रस्ट सत्यवाणी चैनल से आप पारंपरिक, सांस्कृतिक संस्कार, परंपरा, रीति रिवाज और मान्यता जो हमारे यहाँ पुराने वृद्ध जन जो चले गए हैं, बड़े बुजुर्ग जो बना के गए हैं, बहुत वैज्ञानिक आधार पर बना के गए हैं। जैसे कि अमावस्या के दिन स्त्री के साथ प्रसंग नहीं किया जाता है। अमावस्या के दिन स्त्री के साथ सोया नहीं जाता है और अमावस्या के दिन घर में लड़ाई झगड़ा भी नहीं किया जाता है। अमावस्या के दिन घर में साफ सफाई करनी चाहिए और अमावस्या के दिन विवाह नहीं करते हैं। अमावस्या के दिन गृह प्रवेश भी नहीं करते, क्योंकि अमावस्या का जो महीने में एक दिन आता है यह प्रेतों का दिन कहलाता है, पितरों का दिन कहलाता है। और पितृ को, पितरों के दिन में कोई भी ऐसा सुख मिले ऐसा कार्य नहीं करना चाहिए। मांगलिक कार्यक्रम तो बिल्कुल नहीं किया जाता है। इसीलिए कहते हैं कि अमावस्या के दिन स्त्री पुरुष का मिलन नहीं होना चाहिए, पति पत्नी को एक साथ नहीं सोना चाहिए, अन्यथा कष्ट की प्राप्ति होती, पितृदोष लगता है, पितरों के द्वारा श्राप दिया जाता है। परंतु आजकल मानते ही नहीं हैं। उनको हिंदी कैलेंडर ही समझ में नहीं आता है कि वास्तव में अमावस्या कब आके चली गई, कब पूर्णिमा आ, आ गई है। तो इस प्रकार से बहुत से मनुष्य कष्ट भोग रहे हैं और उन्हें ज्ञान ही नहीं कि हमारे शास्त्रों में क्या-क्या चीज़ लिखा हुआ है इन कष्टों के निवारण के लिए। तो अमावस्या के दिन स्त्री पुरुष, पति पत्नी, इनका संगम नहीं होना चाहिए। अमावस्या के दिन घर में क्लेश, अशांति नहीं होनी चाहिए। अमावस्या के दिन लड़ाई झगड़ा भी नहीं होना चाहिए, अन्यथा कष्ट की प्राप्ति होगी ही होगी, पितृ कष्ट देते। अमावस्या के दिन दूध भी नहीं ढुलना चाहिए। बहुत सी जगह हम देखते हैं कि अमावस्या के दिन जो है दूध ढुलता बहुत है, उफनता बहुत है। यह भी एक कष्टों का कारण हो। इसी से पता लगता है कि आपके घर में पितृ हैं। और अमावस्या के दिन अक्सर झगड़ा जिस घर में होता हो तो समझ जाओ घर में पितरों का वास है। इसलिए अमावस्या के दिन घर में किसी भी हालत में झगड़ा नहीं करना चाहिए। जय माता दी, जय माँ कामाख्या।